तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं इस चैप्टर को ना सिंपल कहूंगा, मैं कहूंगा सिंपल, लेकिन सिंपल चैप्टर उस बच्चे के लिए जो डेली पढ़ेगा क्लास, क्लास नोट्स को अच्छे से नोट करेगा और डेली जाके उसको रिवाइज करेगा पुराना, और ये उसके लिए सिंपल चैप्टर है। और जो इस चैप्टर के अंदर ये काम नहीं करने वाला उसके लिए कॉम्प्लिकेटेड बन जाएगा। और ये चैप्टर आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा, 15 मार्क्स का, 15 नंबर का ये चैप्टर आएगा ही आएगा। अगर हम बात करें ना तो आपकी किताब के अंदर जो भी चैप्टर है उस चैप्टर में से एक हर एक ना बुक के अंदर एक ऐसा चैप्टर होता है जिस बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे 12वीं क्लास में करा आपने तो दूसरी बुक में से आपका शेयर कैपिटल वाला खूब इंपॉर्टेंट हुआ करता था चैप्टर, जिसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आते थे। सेम ऐसे इस पूरी आपके सेकंड ईयर में से सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जो देखा जाए ना तो वो रहता है amalgamation of company. एग्जामिनर इसमें से कभी मिस नहीं करता, हमेशा क्वेश्चन पूछ ही लेता है। और 15 मार्क्स का होगा। जो हमारा यूनिट नंबर जो 4 है ना, यूनिट नंबर, उस यूनिट नंबर 4 में दो ही चैप्टर है। एक है इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन जो खत्म किया है, कुछ बच्चे कह रहे थे कि सर उसमें थोड़े से थोड़े क्वेश्चन डाउट आ रहे हैं, उसको हम देख लेंगे, और एक amalgamation, दो ही चैप्टर है और ये 15 नंबर का फिक्स आना ही आना होता है। कई बार amalgamation और इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन के अंदर ऑप्शन आ जाता है, लेकिन आप ऑप्शन पे डिपेंड ना रहें क्योंकि एग्जामिनर चालाक हो गया है, वो पार्ट में ऑप्शन देने लग गया आज के टाइम पे। सर नाम पहले देखेंगे हम, amalgamation of company का मतलब क्या है, सारी चीजें देखेंगे। बेसिकली इस चैप्टर को क्यों बनाया गया, इस चैप्टर को क्यों बनाया गया सर, ये क्यों सिखा रहे हैं? पिछला वाला चैप्टर क्यों बनाया गया था बताओ? पिछला चैप्टर क्यों बनाया गया था? कंपनी अपने जब बहुत मुश्किल दौर से गुजर रहा होता था तो अपने कंपनी को रिवाइव करने के लिए, अपने कंपनी को दोबारा से अपने स्ट्रक्चर पूरे अच्छी तरीके से खड़ा करने के लिए पिछला चैप्टर था कि हम लाइबिलिटी होल्डर से बात बात करके। और ये चैप्टर क्यों है, यहां पे होता क्या है, और ये चैप्टर एक ऐसा चैप्टर है ना, इस चैप्टर में होता क्या है, जैसे मान लो एक्स वाई जेड है, या फिर एक सिंपल सिंपल मानते हैं, ध्यान दीजिएगा, एक्स लिमिटेड है और वाई लिमिटेड है, तो जनरली देखा जाता है कि कंपटीशन मार्केट में बहुत टफ होता है। जैसे मान लेते हैं कॉलगेट और पेप्सोडेंट, तो कॉलगेट और या फिर आप सबसे सिंपल सा एग्जांपल लीजिए, वोडाफोन और आइडिया। वोडाफोन और आइडिया आप जानते होंगे कि ये अब बन चुका है वी आई। वी ने अपना वोडाफोन रखा और आई ने अपना आइडिया नाम रखा, दोनों का नाम भी हो गया ये। इनका देखा गया जब इनका स्टोरी पढ़ा कि भाई आपस में क्यों जुड़े ये, क्या कारण था कि ये दोनों एक हो गए, तो कहना था भाई जियो और एयरटेल के पास खूब सारा पैसा है, ये इसको कम्पीट नहीं कर पा रहे थे। तो दोनों जो छोटी कंपनी थी, वैसे वोडाफोन छोटी कंपनी नहीं है, जो ये दोनों कंपनी है इन्होंने सोचा मिलके हम जब आइडिया तुम अपना अलग ऐड कर रहे हो, वोडाफोन हम अलग कर, कर रहे हैं, जब दोनों मिल जाएंगे तो हम दोनों के ऐड मिला के हम ज़्यादा एडवर्टीजमेंट कर सकते हैं। नेटवर्क के लिए तुम अलग पैसे लगा रहे हो, हम अलग लगा रहे हैं, दोनों मिल जाएंगे तो अच्छे नेटवर्क के लिए हम कर सकते हैं। साथ के साथ बहुत सारी चीज़ें मिलके बहुत अच्छा कर सकते हैं। तो इन्होंने डिसाइड किया कि हम दोनों ना एक हो जाते हैं, हम दोनों क्या हो जाते हैं, एक हो जाते हैं। और इन दोनों को जब एक कर दिया गया तो एक नई कंपनी बना दी गई। तो न्यू कंपनी जब बनाया गया तो न्यू कंपनी मान लेते हैं तो जो भी न्यू कंपनी बना वो एक्स एंड वाई लिमिटेड के नाम से बना, या फिर आप वी आई के दिमाग में रख सकते हैं एग्जाम्पल। अब जब नई कंपनी बना तो कंपनी का मालिक कौन? शेयर होल्डर। कंपनी का मालिक कौन? सर इस शेयर होल्डर को अब इस कंपनी के अंदर मान लेते हैं यहां का अपना एक अलग पहले शेयर होल्डर हुआ करता था, यहां पे एक अलग शेयर होल्डर हुआ करता था, दोनों कंपनी क्योंकि अलग अलग था तो दोनों कंपनी का अलग अलग शेयर होल्डर था। अब ये शेयर होल्डर जो है ना यहाँ पे, ये और ये जो शेयर होल्डर है, अब ये दोनों कहाँ कंपनी में आ गए, एक नई company that is X and Y limited. अब ये कहेगा भैया मुझे भी इस कंपनी के अंदर हिस्सेदारी दो और मुझे भी इस कंपनी के अंदर हिस्सेदारी दो। और पुरानी वाली जो कंपनी है क्या वो रहेगा अब एग्जिस्टेंस में? नहीं रहेगा ये पुरानी वाली कंपनी, यानी इन दोनों के शेयर्स इस कंपनी के अंदर आ गए। तो जब दो कंपनी जुड़ जाता है ना आपस में तो इसको amalgamation कहा जाता है। नाम बहुत अटपटा सा है लेकिन सिंपल सी बात, सीधी बात करें ना, दो कंपनी मिल गए और एक नई कंपनी बना ली है, वही चैप्टर में सिखाया जाएगा क्या है हमारा amalgamation. इसमें कुछ अलग अलग और तरीके भी हो सकते हैं। मान लो एक्स कंपनी है, एक्स लिमिटेड है और एक वाई लिमिटेड है, एक एक्स लिमिटेड है और एक वाई लिमिटेड है। अगर हम बात करें तो वाई लिमिटेड एक छोटी कंपनी है, एक्स लिमिटेड एक बड़ी कंपनी है। तो नॉर्मली होता क्या है, हम कंपनी का नाम नहीं बदलते, एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को खरीद लेती है।
देखा है कभी ऐसा कि बड़ी कंपनी ने क्या करा, छोटी कंपनी को खरीद लिया। आप रिलायंस को देखो तो रिलायंस ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी को एक्वायर कर रही है, मतलब छोटी कंपनी को खरीद लेती है। अगर उसे बेनिफिशियल लगता है कि ये हमारे लिए बेनिफिशियल है तो उस छोटी कंपनी को वो खरीद लेती है। तो जब ये कंपनी इस कंपनी के अंदर चला जाएगा तो ऐसे कॉन्सेप्ट को बोला जाता है एब्जॉर्प्शन। एब्जॉर्प्शन एक हो गया amalgamation. Amalgamation का मतलब जब दो कंपनी मिल जाए और एक नई कंपनी बना दे। इसके बाद एक हो गया हमारा क्या, एब्जॉर्प्शन, मतलब एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को ले ले। और मजे की बात ना, एक इस चैप्टर का और नाम है जिसमें सबसे ज्यादा बच्चा कंफ्यूज होता है, एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। रिकंस्ट्रक्शन का मतलब होता है बैलेंस शीट को बनाना, और पिछला था कि हम अंदर ही अंदर आपस में बात करके बैलेंस शीट को बनाते थे, तो वो था इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन। अब यहाँ पे इन दोनों के अलग-अलग बाहर वाले हो गए दोनों, इन दोनों बैलेंस शीट को मर्ज करना है हमें, तो इसका चैप्टर का नाम ना एक और पड़ जाता है एक्सटर्नल रिकंस्ट्रक्शन। ध्यान रखिएगा, एग्जाम में ज्यादातर ये पूछ लेते हैं। मुद्दे की बात है सर, इस चैप्टर में क्या सीखेंगे सर? दो कंपनी आपस में मिलने वाली है, चाहे दो कंपनी मिलके एक नई कंपनी बना ले, चाहे एक बड़ी कंपनी छोटी कंपनी को अपने अंदर ऑब्जर्व कर ले, इनकी अकाउंटिंग करके इनकी नई बैलेंस शीट तैयार करनी है हमें। और कोई भी हो, चाहे ये दोनों कंपनी मिलके एक कंपनी बना रहा हो, चाहे बड़ी कंपनी छोटी, मेथड तरीका सबका सेम ही रहता है। बस मैं समझाने के लिए बोल रहा हूँ, ऐसे ऐसे सिचुएशन होता है। साहब ये दोनों आपस में क्यों मिलता है? बताया कि हम कंपटीशन दे पाए, हमारे पास फंड ज़्यादा हो जाए, कैपिटल ज़्यादा हो जाए, हम मार्केट के अंदर डोमिनेट कर पाए। तो यही सारे रीजंस होते हैं कि बड़ी बड़ी कंपनी क्या होती है आपस में मिल जाती है। कई बार कंपनियां अलग भी होती है। आपने देखा होगा मारुति सुजुकी, मारुति जो मारुति सुजुकी कंपनी था, मारुति अलग हो गया, सुजुकी अलग हो गया, तो दोनों कंपनी अलग भी हो गए। इसे बोला जाता है डी मर्ज होना। तो हमारे सिलेबस के अंदर डी मर्ज नहीं है, हमारे सिलेबस के अंदर है जब दो कंपनियां आपस में मिलेगी तो उसकी नई बैलेंस शीट कैसे तैयार करेंगे। तो बहुत सिंपल है भाई साहब, नई बैलेंस शीट बनेगी तो सारी एसेट्स जुड़ जाएगी, सारी लाइबिलिटी जुड़ जाएगी और उस हिसाब से नई बैलेंस शीट बन जाएगी। लेकिन इसके अंदर भी मेथड से करने के, तो हमें इस चैप्टर के अंदर अगर थीम देखा जाए तो सीखना क्या क्या है। एक तो ये पता करना है हमें नंबर वन कि भैया जो हम नई कंपनी आ रही है, जो नई कंपनी आ रही है, हमें सीखना क्या है कि न्यू कंपनी को अब मेरे बात सुनना, जैसे मान लो, जैसे मान लो एक्स लिमिटेड है और मान लिया आपने वाई लिमिटेड है, एक्स लिमिटेड वाई लिमिटेड को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगी तो एक्स लिमिटेड कुछ तो इसको देगा, कुछ तो देगा, पैसे ही देगा। और पैसे जो देगा इस नई वाले कंपनी को जो पैसे देगा वो क्या किसको देगा, इस कंपनी का मालिक कौन होगा, इक्विटी शेयर होल्डर। तो पहला पॉइंट हमें इसमें सीखना है कि भैया सामने वाली कंपनी को खरीद तो लिया है लेकिन कितने रुपए देने हैं उसको, इसका डिसीजन होना चाहिए। आपने सामान तो खरीद लिया है, सामान का मतलब कंपनी तो खरीद लिया है, लेकिन कितने रुपए का खरीदा है उसको कितने रुपए देने हैं ये निकालना सीखना, और कितने रुपए देने हैं उसको किस टर्म्स में देने हैं ये निकालना सीखना है कि भैया तुम उसको मान लेते हैं दो करोड़ रुपए में डील हो गई, तुम्हारी कंपनी खरीद रहे हैं, अब कितना आप कैश दोगे, कितना चेक दोगे, कितने शेयर्स दोगे, कितने एसेट्स दोगे, वो सारी डिटेल। तो जब कभी भी हम किसी कंपनी को खरीद रहे होते हैं उसको कितना पैसा देना है उसको बोला जाता है परचेज कंसिडरेशन। तो नंबर वन देखा जाए तो आपको निकालना है कि सामने वाली कंपनी को कितना पेमेंट करना है, पेमेंट करना है, जिसको क्या बोलेंगे हम, परचेज कंसिडरेशन। हम सारी चीजों को एकदम फेयरली लिखेंगे, अभी पहले देख लेते हैं क्या सीखेंगे, एक परचेज कंसिडरेशन। और दूसरा, जब कंपनी बंद हो रहा होगा, एक कंपनी जब खरीदेंगे तो हमेशा ये याद रखना कि कंपनी, एक कंपनी तो बंद हो रही होगी कम से कम। जैसे मान लेते हैं वाई लिमिटेड बिक रहा है तो वाई कंपनी तो बंद ही हो गई ना, तो बंद हो गई तो आप याद होगा पार्टनरशिप में जब किसी फर्म को बंद करते थे तो डिसोल्यूशन होता था। सेम यहाँ पे कंपनी है तो यहाँ पे भी इसको बंद करने के लिए हमें, और डिसोल्यूशन में कौन सा अकाउंट बनता था याद है कुछ, रियलाइजेशन अकाउंट। तो यहाँ भी रियलाइजेशन अकाउंट बनेगा, यानी जब कंपनी बंद होगी तो इसके लिए क्या क्या जर्नल एंट्री, क्या क्या अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करना होगा वो देखेंगे। दूसरा एस्पेक्ट, जब कंपनी कोई खरीदेगा तो ये भी तो अपनी कोई अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करेगा। यानी यहाँ पे देखा जाए नंबर वन परचेज कंसिडरेशन है, नंबर दो बुक्स ऑफ सेलर, और नंबर तीन books of buyer. Sir books of seller का मतलब भाई सामने वाली कंपनी बर्बाद हो गई, बिक गई, उसके कंपनी में क्या एंट्री होगी वो करेंगे। बायर मतलब जिसने खरीदा है उसको क्या एंट्री करना पड़ेगा। और दोनों बैलेंस शीट के दोनों एसेट्स को मिला दूँगा। जैसे मान लो मेरे पास खुद की बिल्डिंग पांच करोड़ रुपए की थी और सामने वाली कंपनी को खरीदा, उसके पास पहले से पचास लाख रुपए की बिल्डिंग थी, तो अब नई बैलेंस शीट हम बनाने जा रहे हैं तो कितने की बिल्डिंग हो जाएगी, पांच करोड़ पचास लाख। यही करना है आपको बैलेंस शीट में। यानी सिंपली देखा जाए सर तो इस चैप्टर के अंदर देखा जाए तो हमें क्या करना है, नंबर वन हमें निकालना है परचेज कंसिडरेशन।
सर परचेज कंसिडरेशन क्या होता है, समझ में आया क्या? परचेज कंसिडरेशन क्या होता है सर? सामने वाली कंपनी को कितना पैसा देना है, कितना पैसा देना है। बड़ी बेसिक से चीजें से सीखोगे ना तो आप कनेक्ट कर पाओगे। आप सोचोगे सर amalgamation सीखना है, जिंदगी में नहीं सीख पाओगे भाई साहब, क्योंकि नाम ही क्लियर नहीं होगा आपको, आपको लगेगा बड़ा नाम है, बड़ा चैप्टर होगा। सिंपल सी बात है कि भैया जब हम सामने वाली कंपनी को खरीदेंगे तो कितना पैसा देंगे, एक तो ये सीखेंगे, जिसको क्या कहेंगे हम, परचेज कंसिडरेशन। नंबर दो, अब सामने वाली कंपनी अगर बंद हो गई है तो उसका books of account journal entry यानी अकाउंटिंग सीखेंगे। तो किसका बुक्स ऑफ अकाउंट सीखेंगे? बुक्स ऑफ अकाउंट का मतलब सारी एंट्री, बुक्स ऑफ अकाउंट किसका, सेलर का, यानी जो कंपनी बंद हो गई वो क्या क्या ट्रीटमेंट, क्या क्या अकाउंटिंग एंट्री करने वाला है, ये सीखेंगे। नंबर तीन और सीखेंगे बुक्स ऑफ बायर। बायर जिस कंपनी ने खरीदा है वो भी तो अपना सब कुछ नया बनाएगा, बैलेंस शीट नहीं बनाएगा, उसके लिए जर्नल एंट्री करेगा ये। अब यही तीन चीजें इसके अंदर हैं, जिसने ये तीन चीजें सीख ली समझिए उसको ये चैप्टर आ गया। लेकिन सर तीन चीजें सीखने के लिए हमें इस चैप्टर के अंदर मेनली तीन चीजें सीखनी है। अब ये तीन चीजों में पहला जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स की बात करूं, ये लेजर के फॉर्म में होता है मैक्सिमम केस में, और जर्नल के फॉर्म में भी हो सकता है, और ये जर्नल के फॉर्म में भी हो सकता है और लेजर के फॉर्म में, दोनों फॉर्मेट में सीखना होगा। और परचेज कंसिडरेशन एक जनरली कैलकुलेशन है। आप कोई सामान खरीदने जाते हो तो आप मोल भाव करके लेते हो ना कि भैया तेरा ये ये ये, एक जनरल कैलकुलेशन होता है। परचेज कंसिडरेशन निकालने के मेथड्स हैं हमें गिवन सवाल में। दो तरीके से हमारे वैसे क्वेश्चंस होते हैं, नेचर ऑफ मर्जर और, और नेचर ऑफ आपका amalgamation. नेचर ऑफ मर्जर और नेचर ऑफ amalgamation. अगर हम मेथड की बात करते हैं तो दो मेथड्स हैं सर। सर मेथड कितने होंगे इसके अंदर? हम जब मेथड पे आएंगे ना तब देखेंगे कि भैया मेथड क्या होता है। मैं पहले सिंपली बता देता हूं भैया, दो मेथड इसके अंदर सिखाया जाता है, किसी पे भी सवाल आ जाता है, मर्जर एंड amalgamation.
सर सिंपल भाषा में क्या बोलेंगे इसे, जो मेथड सीखेंगे ये बाद की है, मैं अभी बता देता हूं भैया। मर्जर कुछ नहीं है, मर्जर का मतलब उसका एक भी एसेट्स नहीं छोड़ेंगे, एक भी लाइबिलिटी नहीं छोड़ेंगे, सब ले लेंगे। amalgamation में जो अच्छा लगेगा वो छांट लेंगे, बाकी छोड़ देंगे, नहीं ले रहे भाई। तो दोनों अलग अलग बातें हो गई, तो दोनों को अलग मेथड बना दिया। तो जब हम करेंगे डिटेल में जर्नल एंट्री करेंगे तो समझ भी लेंगे हम। और एक सिंपल सी बात करूं, जो हमारा अकाउंट amalgamation है, जो हमारा amalgamation है, उस amalgamation के किसने बताया कि भाई ऐसे ऐसे काम करना है इसको, तो हमारा ए एस फोर्टीन बताता है, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर्टीन, ए एस चौदह बोलता है कि किस तरीके से आप अपनी कंपनी को amalgamation करेंगे, वो सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई है। तो कई बार सवाल में आएगा कि आपको amalgamation करना है एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फोर्टीन, तो घबराने की जरूरत नहीं है, जितने भी चीजें हम सीखेंगे वो एज पर फोर्टीन ही सीखने वाले हैं। तो यहाँ पे देखा जाए तो मेथड्स हमारे तीन काम करने और तीनों काम करने के लिए दो मेथड्स हमें अवेलेबल है, मर्जर वाला और amalgamation वाला। तीनों काम में से सबसे पहला काम क्या सीखेंगे हम, परचेज कंसिडरेशन। अगली क्लास में सीख लेंगे बुक्स ऑफ बायर, उससे अगली क्लास में सीख लेंगे बुक्स ऑफ सेलर, उसके बाद कुछ एडजस्टमेंट दो तीन दिन चलाएंगे, बस चैप्टर हो जाएगा एंड हमारा। तो अब सबसे पहले हम इस पे नहीं आएंगे, मेथड पता है किसके ऊपर लगता है, मेथड ऑफ मर्जर इन दोनों पे लगता है। हम सबसे पहले क्या सीखने वाले हैं सर, सबसे पहले सीखने वाले हैं हम purchase consideration. Sir purchase consideration क्या है? जितना हम सामने वाले पार्टी को पेमेंट करेंगे उसे परचेज कंसिडरेशन बोला जाएगा। यहां पे दो मेथड्स हैं, इस कैलकुलेशन को करने के दो मेथड्स हैं हमारे पास। सर कौन कौन सा मेथड है? एक मेथड का नाम है नेट एसेट्स मेथड, बहुत आसान मेथड। और ये जब टेक्निकल टर्म्स में सीखते हैं ना तो ज्यादा दुख होता है कि भाई क्या पढ़ा रहे हैं, क्या समझ में आ रहा है। मैं बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में सीखेंगे। और एक है हमारा नेट पेमेंट मेथड, जिसको परचेज कंसिडरेशन निकालना आ गया, बाकी कुछ बचता नहीं है। मेन यहीं पे बच्चे फंस जाते हैं क्योंकि शुरुआती अगर गलत कर दिया आगे बढ़ ही नहीं पाता। देखो नेट एसेट्स मेथड पता है क्या करता है, हालांकि ये सब आपने सीखा हुआ है लेकिन वहां पे नाम अलग था। नेट एसेट्स मेथड बोलता है जैसे मान लो एक्स लिमिटेड है और एक बड़ी बड़ी कंपनी है पी क्यू लिमिटेड। तो अब बताओ पी क्यू लिमिटेड बोलता है एक्स लिमिटेड भाई मैं तेरे को खरीद रहा हूं। तो जब इसको खरीदने लगेगा तो सबसे पहले कितने पैसे देना है उसका अंदाजा ये तो बोलेगा ही।
ये तो बोलेगा, ये तो बोलेगा मेरे को 100 करोड़ रुपए में खरीद लो भाई, तुम 500 करोड़ रुपए में खरीद लो, लेकिन सामने वाला कंपनी देखेगा ना कि 100 करोड़ के लायक है भी कि नहीं है तू। तो जब ये कंपनी इसको खरीदेगा ना, इसने इससे पूछा कि भाई बता तेरी कंपनी को कितने रुपए में मैं खरीद लूं, कितनी वैल्यूएशन तुम लगाते हो। इसने बोला 1000 करोड़, 2000, जो मन में आया इसने बोल दिया। बोला रुक जा पहले हम भी देख लेते हैं तेरी औकात कितनी है। और इस केस के अंदर क्या करेंगे भैया, तेरे सारे एसेट्स ले लेंगे हम। एसेट्स मान लेते हैं इसके 10,000 या फिर 10,000 करोड़ के एसेट्स हैं, सारे एसेट्स ले लेंगे और वो एसेट्स लेंगे जो एक्टिव है। ऐसा नहीं कि एसेट साइड में आपने देखा था प्रॉफिट एंड लॉस है, देखा था आपने पिछले रिकंस्ट्रक्शन वाले में प्रॉफिट एंड लॉस था, वो भी ले लेंगे, ऐसा नहीं है। सारे एसेट्स ले लेंगे एक्टिव एसेट्स को और माइनस कर देंगे इसके सारे लाइबिलिटी। मान लेते हैं लाइबिलिटी इसका जो था वो था 9800 सीआर का। सर लाइबिलिटी के अंदर क्या चीजें नहीं ली जाएगी? लाइबिलिटी का मतलब यहां पे शेयर होल्डर फंड नहीं होता, लाइबिलिटी में शेयर होल्डर फंड नहीं होता। शेयर होल्डर फंड का मतलब sir equity share, preference share और रिजर्व एंड सरप्लस, ये हमारा लाइबिलिटी का हिस्सा नहीं है। तो बाकी क्या नॉन करंट लाइबिलिटी और करंट लाइबिलिटी फॉर्मेट का वीडियो मैंने डाला था आपके इसके अंदर कि आपको देखना है, जो बैलेंस शीट का पूरा फॉर्मेट बनाया हुआ था कि भाई ऐसे ऐसे देख लेना आप उसका। तो इसके अंदर देखा जाए तो आप सिंपल सी बात है भाई, तेरे ऊपर 1000 करोड़ का एसेट्स है और तेरे ऊपर कर्जा है 9800 करोड़ का, तो मेरे हिसाब से तो तेरा 200 करोड़ की ही वैल्यूएशन बनती है। अगर मैंने तेरी कंपनी को 150 करोड़ में खरीद लिया तो ये चला, फायदा हो गया इसको, और उस फायदे को कैपिटल रिजर्व में भेज देगा, अदर देन कैश में करते थे ना। और अगर इसने इस कंपनी को 250 करोड़ में खरीद लिया तो इसने महंगा खरीद लिया और उस पैसे को वो गुडविल में भेज देगा। यानी इसने बोला भाई तूने क्या बोला हमें नहीं पता, मैं तुझे बता रहा हूं तेरी कंपनी की जो एक्चुअल वैल्यूएशन है, तेरी कंपनी की जो एक्चुअल वैल्यूएशन है वो है 200 करोड़, बात खत्म। अब 200 करोड़ से इसकी मर्जी है ज्यादा दे दे या बिट कर दे, भाई 200 करोड़ की तो तेरी कंपनी है, मैं एक काम करता हूं तेरी कंपनी को 198 करोड़ में खरीदूंगा, दे रहा तो बता नहीं तो खत्म डील। अब ये बोलता है कि चल ठीक है यार 198 करोड़ में ले ले तू। तो इसने 2 करोड़ रुपए जो कमाया बोलेगा प्रॉफिट हो गया, प्रॉफिट को कहाँ भेज देगा, कैपिटल रिजर्व में। और अगर इसने बोला कि भैया तेरी कंपनी को चल मैं थोड़ा सा फालतू दे दूंगा, अच्छी कंपनी है तेरी, सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है, तो 201 करोड़ दे दूंगा। तो ऐसे सिचुएशन में 1 करोड़ जो इसने एक्स्ट्रा दिया इसके नाम और गुडविल का दिया है, इसने गुडविल भी खरीद लिया है। समझ रहे हो बात को? तो purchase consideration net assets method में क्या होगा, सारे एसेट्स को जोड़ लेंगे, लाइबिलिटी को जोड़ लेंगे, घटा लेंगे, जो बचेगा वो क्या होगा, परचेज अब जो इसको 200 करोड़ रुपए देना है ना, इस देने को भी आपको समझना होगा कि भैया देना, मान लो डील डन हो गई 200 करोड़ की, तो ये 200 करोड़ क्या है बताओ मुझे, 200 करोड़ है क्या ये? Purchase consideration. चलो मैं एक आपसे सवाल पूछ लेता हूं, एक सवाल पूछ लेता हूं। एक कंपनी है जिसको खरीदना चाहता हूं, उसके पास है हमारा बिल्डिंग, जवाब देना, बिल्डिंग है 1 लाख रुपए का, प्लांट एंड मशीनरी है 2 लाख रुपए का, शेयर कैपिटल है 1 लाख रुपए का, रिजर्व एंड सरप्लस है 50,000 रुपए का, और उसके पास कर क्रेडिटर है मान लेते हैं 20,000 रुपए का। आप बताइए इस कंपनी की मैंने आपको सारी बता दी क्या चीजें हैं इन कंपनी के पास, मुझे आप बताइए इस कंपनी को आप कितने में खरीदेंगे जिसमें आपका नो प्रॉफिट नो लॉस हो, ऐसा कितने रुपए में इस कंपनी को आप खरीद लेंगे? बोलो भैया ठीक है इतने में तो नो प्रॉफिट नो लॉस है। बताइए इस कंपनी को कितने में खरीदोगे, जल्दी जवाब दीजिए। सर सब क्लास रेगुलर कर दो। हाँ रेगुलर ही चल रही है पायल, आप शायद देखा नहीं होगा, कल भी क्लास हुई थी आज भी हो रही है, रेगुलर ही हो गई हो तो एक बार पीछे से ऑन करना एमसीबी। एक बच्चा कह रहा है 6 करोड़, भाई 6 करोड़ कहाँ से आ गए? हजारों में खेल रहे हैं हम, लाखों में चल रहा है, 6 करोड़ कहाँ से? बैच कोड की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे। कह रहे हैं 280 280, काफी बच्चों का जवाब 280 आ रहा है, राजलक्ष्मी का भी 280 और पहले भी गुनगुन कह रही है 320। तो भाई सिंपल सी बात है, मैं देखूंगा आप सामान खरीदने जा रहे हो मार्केट में और सामान खरीदने जा रहे हो तो पहले देखो आपके एसेट्स कितने हैं। तो भैया एसेट्स जो है वो 3 लाख रुपए का है। मैंने कहा कि लाइबिलिटी में इसको मानना नहीं है, ये लाइबिलिटी का पार्ट ही नहीं है भाई साहब, कभी नहीं मानना इसको लाइबिलिटी का पार्ट, क्योंकि इनका तो लेन देन ही है। मालिक को बाहर करेंगे तू निकल जा, अब देखेंगे तेरी कंपनी में क्या बचा है फिर खरीदेंगे हम उसको, है ना, सिंपल सी बात है। ये कौन है? मालिक ही तो है ये। बोलेंगे पहले तू बाहर निकल जा, अब फिर हम देखेंगे तेरी कंपनी में क्या बचा और फिर हम वैल्यूएशन लगा लेंगे। मालिक को बाहर कर दिया, बचा क्रेडिटर। भाई 2 लाख तो 20,000 रुपए तो तूने पहले से ही कर्जा वर्जा ले रखा है, यानी 2,80,000 रुपए का इसका क्या है वैल्यूएशन। और इसी वैल्यूएशन को क्या नाम दिया? एक टेक्निकल अकाउंटिंग नाम, परचेज।
कंसिडरेशन। अब इसका तो मैंने ये डन कर दिया कि भाई तेरे को दो अस्सी मिलेगा, लेकिन अब ये बताओ दो अस्सी दोगे कैसे? मैंने बोला एक काम कर, अस्सी हजार ले ले कैश तू, तो कैश में कितना चला गया? अस्सी हजार। दूसरा बोला चल एक लाख रुपए का इक्विटी शेयर दे रहा हूं, एक लाख का क्या दे रहा हूं? इक्विटी शेयर। और बोला एक लाख और बच गया, चल चेक ले ले, बात खत्म। यानी सबसे पहला काम है परचेज कंसिडरेशन निकालना, उसके बाद उसका पेमेंट कैसे करना, वो बड़ी सिंपल, वो सारी बातें क्वेश्चन आपको बताएगा, अपने मन मर्जी से कुछ भी नहीं करना। लेकिन हाँ, इन एसेट्स का आपको मार्केट वैल्यू नहीं बताया, इन लाइबिलिटी का मार्केट वैल्यू नहीं बताया, दैट मींस आपका अगर मार्केट वैल्यू मेंशन है तो ठीक, नहीं मेंशन तो आप क्या करेंगे उस सिचुएशन में जो वैल्यू था उसी को मार्केट वैल्यू मान के निकाल लेंगे। जैसे इसका मार्केट वैल्यू नहीं बताया तो नहीं लिया। सपोज करो मैं इसका मार्केट वैल्यू बताता भैया डेढ़ लाख है, तो आपका जवाब बदल जाता, सर डेढ़ लाख दो, साढ़े तीन लाख का तो एसेट्स है और उसमें से बीस माइनस कर दो, यानी तीन लाख तीस हजार रुपए का हो जाता उसका वैल्यूएशन। तो ये कौन सा मेथड हम मैं, मैं जो बता रहा हूं अभी कौन सा मेथड चल रहा है? Net assets method. Sir सवाल में कभी भी बहुत क्वेश्चन में कह देता है नेट एसेट्स मेथड से करो, बहुत क्वेश्चन में कह देता है नेट पेमेंट मेथड से करो, लेकिन मुद्दे की बात है जब कुछ ना कहे तो जो आपको अच्छा लगे वो कर लो। ये वाले में थोड़ा कैलकुलेशन ज्यादा है क्योंकि सारा एसेट सजा के लिखोगे, फिर लाइबिलिटी ढूंढ के माइनस करोगे, लंबा लगेगा टाइम। इस वाले मेथड में कुछ भी नहीं है, सिंपल हो जाता है। तो ये पहले हम एक सीखेंगे फिर दूसरे पे आएंगे, ठीक है ना। तो अगर मैं इसके फॉर्मेट की बात करूं, ये सब हटा देते हैं बातें को। अगर मैं इसके फॉर्मेट की बात करूं परचेज कंसिडरेशन में, और ये चैप्टर आपके काफी सारे चैप्टर को आगे चल के लिंक करेगा। सबसे पहले ले लेंगे हम एसेट, और एसेट्स का भी क्या लेंगे हम, मार्केट वैल्यू। एसेट्स में क्या क्या ले लेते हैं देखते हैं। सर एसेट्स में मशीनरी हो सकता है, सारा एसेट्स तो नहीं लिख सकते लेकिन फिर भी लिख देते हैं। एसेट्स में गुडविल हो सकता है, एसेट्स में फर्नीचर हो सकता है, ये सारा हमारा एसेट है।
और सर बस फिक्स लोगे क्या? नहीं, कैश भी हो सकता है, कैश भी ले लेंगे उससे, ऐसा नहीं कि कैश बोलेगा मालिक तू कैश लेके निकल जा, कैश भी बोलेंगे छोड़ के जाना है, बस मालिक को निकालना है। स्टॉक भी हो सकता है, मैं सिर्फ एग्जाम्पल ले रहा हूं, ठीक है, एंड एक्सेट्रा कर देता हूं। जितने एसेट्स सोच सकते हो, जितने एसेट्स आपने सुने हैं सारे आ जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ वो एसेट्स को कंसिडर नहीं करेंगे जिस एसेट्स की मार्केट में वैल्यू नहीं होता, जिसको वैल्यूलेस एसेट्स कहते हैं या फिर फिक्टिशियस एसेट्स कहते हैं। उसमें क्या क्या आ सकता है सर वैल्यूलेस एसेट्स या फिक्टिशियस एसेट्स में? वैल्यूलेस एसेट्स मतलब ऐसा एसेट्स जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, फालतू फंड में हम लेके घूम रहे हैं। इसमें number one statement profit and loss का लॉस बेकार है भाई। Discount on debenture, preliminary expense और अंडरराइटर कमीशन। ये जितने भी एसेट्स लिखे हैं मैंने, ये सारे बैलेंस शीट के एसेट्स में आते तो हैं, लेकिन ये एसेट्स नाम मात्र एसेट्स है, इस एसेट्स का कोई लेना ही देना नहीं होता, इससे कभी पैसे वैसे नहीं मिलते। तो जब आप कुछ खरीदने जाओगे तो कूड़ा कबाड़ा थोड़ी ना खरीदोगे, सारी चीजें देख के खरीदोगे, जो अच्छी चीज है वही खरीदोगे आप। तो सेम बात है यहाँ पे, ये सारी एसेट्स से कुछ मिलने वाला नहीं है, बोलेंगे भाई ये नहीं लूंगा, ये छोड़ दे भाई, वैल्यूएशन लगाऊंगा तो इसको छोड़ के ही लगाऊंगा मैं, ठीक है। इसके बाद माइनस कर देंगे सर, यहां से लिख लेंगे हम लाइबिलिटी लेस, लेस कर देंगे लाइबिलिटी। सर लाइबिलिटी में क्या हो सकता है? मैंने बताया शेयर होल्डर फंड नहीं लेना। अगर मैं बोलूं शेयर होल्डर फंड तो ये लाइबिलिटी। अब शेयर होल्डर फंड में क्या क्या आता है sir? Equity share capital, preference share capital, reserve and surplus, any kind of reserve surplus, चाहे जनरल रिजर्व हो, फ्री रिजर्व हो, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व हो, चाहे आपका और भी कोई रिजर्व आता है वो यहां आ जाता है। लाइबिलिटी में ले लेंगे creditor, bills payable, debenture etcetera, loan वगैरह सब है सर, इसमें सब कुछ है, लोन वोन जितना सोच सकते हो। मेरे पास जितनी स्पेस है मैं उतनी बातें लिख रहा हूं। ये हो गया लाइबिलिटी, ये हो गया लाइबिलिटी। आप सारे एसेट्स को लिखोगे, यहां टोटल कर देना, उसमें से सारी लाइबिलिटी को माइनस करते जाना, सारे लाइबिलिटी को माइनस करते जाना, जो निकल के आएगा उसे क्या बोलेंगे?
परचेज कंसिडरेशन। अब ये हो गया परचेज कंसिडरेशन निकालना। अब इसके भैया दोगे कैसे कैसे इसके पेमेंट, उसको बोला जाता है डिस्चार्ज ऑफ परचेज कंसिडरेशन। तो नए नए वर्ड्स आएंगे, नए नए वर्ड्स से घबराने की जरूरत नहीं है, मतलब वही होता है जो नॉर्मल बोलचाल में करते हैं। तो आपकी इस ये, ये काम मैं अगर आपको याद दिलाऊं ना तो बारहवीं क्लास में कर चुके हो आप, अदर देन कैश में। जब अदर देन कैश निकालते हैं हम, तब उसके अंदर एक आता है कि सारे एसेट्स को डेबिट क्रेडिट करो, ऊपर आ रहा है तो गुडविल लिखो, नीचे आ रहा है तो वही चीज तो है ये। और वहां पे भी मार्केट वैल्यू लिया जाता है। वहां पे इतना डिटेल में इसको नहीं समझाया जाता क्योंकि वहां पे ये चैप्टर नहीं समझाया जा सकता बच्चों को, क्योंकि लेंदी पड़ जाता है। यहां ऊपर पर्टिकुलर तो लिख ही दो, ठीक है। अब इसके ऊपर एक सवाल कर लेते हैं, है ना, इसके ऊपर एक सवाल कर लेते हैं जिसके अंदर हमें क्लियरिटी मिल जाएगी कि भैया इस सवाल का कैसे करें। ये आपकी किताब का क्वेश्चन है और किताब में भी है और बाकी टेन ईयर में भी है। एक सवाल आपके सामने गिवन है, बहुत सिंपल सा सवाल है, इसमें खूब सारे एसेट्स, खूब सारे लाइबिलिटी गिवन है। कहता है purchase consideration net assets method से निकालो। भैया कोई बड़ी बात नहीं है, सारे एसेट्स को जोड़ लेंगे, लाइबिलिटी घटा लेंगे, आंसर आ जाएगा। तो एक एक करके फटाफट देखते हैं, अगर आप ये निकाल पाए और ये समझ पाए तो मतलब समझ में आ रहा है। सर ये क्वेश्चन जो है वो जे आर मोंगा का ही सवाल है, क्योंकि आजकल बड़ी दिक्कत हो रही है ना बताओ तो। जे आर मोंगा का सवाल है ये। सबसे पहले क्या लिख लेंगे हम, एसेट, ठीक है, सारा एसेट्स लिख लेंगे, बाद में लेस लाइबिलिटी कर देंगे। फटाफट देखते हैं सारे एसेट्स में क्या क्या है भाई साहब। सर एसेट्स में अब इसके साथ साथ ना हमें मार्केट वैल्यू लेना है। यहाँ पे एसेट्स बिल्डिंग कह रहा है दो चालीस, नीचे कह रहा है नहीं भैया दो लाख है तो हम दो लाख लेंगे मार्केट वैल्यू। अब यहाँ कहता है भैया बिल्डिंग देखो दो लाख, अरे मैंने तो ऐसे ही बोला ये दो लाख ही बोल गया ये तो। बिल्डिंग कितना है हमारा दो लाख, तो भाई बिल्डिंग लेंगे, बिल्डिंग है हमारा दो लाख। चलो इसको कट लगा देते हैं, ये हो गया। प्लांट एंड मशीनरी कहता है चार पैंसठ का है, इसको भी कट लगा देते हैं भाई तेरा कुछ काम नहीं है।
चार लाख पैंसठ हजार। कहता है फर्नीचर भाई छत्तीस हजार रुपए का है। भाई फर्नीचर तेरा भी कोई काम नहीं है। अब कोई बच्चा ये नहीं सोचे सर इतना महंगा इतना सस्ते में कैसे ले रहे हो, इसके क्या होगा लॉस प्रॉफिट, वो सब एडजस्ट हो जाएगा बाद में। फर्नीचर छत्तीस, जो इसके कहानी कुछ बच्चे सोचते हैं कि सर इसके बीच का जो डिफरेंस है चालीस हजार रुपए बिल्डिंग के अंदर, वो कहाँ कहीं नहीं ले जाएंगे, लेके जाएंगे आगे वाली अकाउंटिंग है ना, दो बुक्स बचे हुए, books of buyer books of seller, तब देखेंगे इसको, अभी नहीं देखना हमें। इन्वेंट्री स्टॉक भैया एक बीस का, भैया इन्वेंट्री इन्वेंट्री नब्बे का, इसे काट दो। इन्वेंट्री कितने का कह रहा है, बीच में एक एसेट रह गया था, क्यों रह गया था, क्योंकि यहीं पे इसका, तो यही लेंगे इन्वेस्टमेंट का। इन्वेस्टमेंट कितना लेंगे? और ये सवाल दस नंबर में पिछली बार भी आया था, मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि आता है, मैक्सिमम टाइम तक आता है, सिर्फ परचेज कंसिडरेशन निकालो, दस नंबर ले जाओ। आगे debtor subject to provision ten percent doubtful debts, कहता है भैया डेटर में इसमें डाउटफुल डेट्स माइनस कर दो। ओके ठीक है सर, डेटर कैसे लिखेंगे देखो, डेटर कितने का था, तीन लाख बारह हजार, लेस कर देते हैं प्रोविजन टेन परसेंट इकतीस, क्या आया माइनस करके दो लाख, ठीक है। चलिए अब आगे कहता है गुडविल फाउंड निल, कहता है भैया अगर इसमें गुडविल दिख रहा है ना तो उसे जीरो मान लो। जीरो मानने का मतलब यहां दिखाओ ही मत, ठीक है ना, दिखाना ही नहीं है। अब बात करते हैं भैया बिल्स रिसीवेबल, इसके बारे में कोई कहानी कह नहीं रहा। आगे कहते हैं there was a liability छब्बीस हजार अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन फंड, देखते हैं आगे। एक्चुअल टैक्स लाइबिलिटी, ठीक है आगे देखेंगे। रियलाइजेबल एक्सपेंस, उसे भी आगे देख लेंगे। और preference share holder to be paid in cash, आगे देख लेंगे क्या करना है। Balance to be paid equity share holder सौ रुपए हम बैलेंस पेड करेंगे, वो पेमेंट की बात कर रहा है। जो ये वाली लाइन है ना, ये दो लाइन किसकी बात कर रहा है सर, पेमेंट यानी डिस्चार्ज करने वाली बात कर रहा है जिसको हम देंगे। तो हम देखा जाए तो और एसेट्स की बात कर लेते हैं सर। डेटर हो गया, बीआर के बारे में कुछ नहीं बोला तो इसी को मार्केट वैल्यू मान लीजिए बीआर में। तो बीआर कितने का होगा सर, और बीआर के बाद क्या होगा, cash in hand. Cash in hand कितने का है, कैश इन हैंड के बाद क्या है, ये आ गया कैश एट बैंक कितने का? एक लाख। अब देखो ये आ गया प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, बताया था ना ये बेकार एसेट्स है, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। क्या इस एसेट्स को मैं खरीदूंगा? मैं नहीं लूंगा इस एसेट्स को भाई, छोड़ दो इसको। फिर समझ में आ रहा है बात आपको? आगे देखते हैं भाई, इक्विटी शेयर तू तो मालिक है, तेरा कोई काम नहीं है। प्रेफरेंस शेयर तू भी कहीं ना कहीं छोटा मालिक है, इसका भी कोई काम नहीं है। अब बाकी ले लेते हैं। रिजर्व एंड सरप्लस तेरा भी काम नहीं, सिक्योरिटी प्रीमियम तेरा भी काम नहीं, पी एंड एल तेरा भी काम नहीं, वर्कमैन कंपनसेशन फंड तेरा भी काम नहीं। अब ये सारे लाइबिलिटी है। तो सबसे पहले हम माइनस क्या क्या कर देते हैं यहाँ से, पहले टोटल कर लेंगे ना, लेस कर देंगे यहाँ, टोटल करने के बाद हम लेस करेंगे सर, लेस करेंगे लाइबिलिटी। सर लाइबिलिटी में सबसे पहले टेन परसेंट डिबेंचर है। कुछ बातें बता रहा था शायद ये लाइबिलिटी के बारे में, कहता था there was a liability छब्बीस हजार अगेंस्ट वर्कमैन कंपनसेशन फंड, यानी छब्बीस हजार देना है तो ये लाइबिलिटी मेरे ऊपर आ गया, तो मैं बोलूंगा भाई रुक जा, तेरे एसेट्स इतने तो हैं और तूने कुछ उधर उधर के भी लाइबिलिटी बाहर वाले भी मांगने आ रहे हैं, उसको भी मैं माइनस करूंगा, तब तेरी वैल्यूएशन लगाऊंगा नेट में। ऐसा नहीं कि तेरे बैलेंस शीट में लिखा है वही सिर्फ होगा, इधर उधर से जो मांगने आ रहे हैं ना, परेशान कर रहे हैं कि भाई मेरा भी पैसा है, मेरा भी पैसा, तो तू एक बार निपट ले, देने हैं नहीं देने, अगर तू बोलता है देने हैं तो मैं माइनस करके करूंगा आगे का। तो सेम यहाँ पे अभी देख लेते हैं और लाइबिलिटी क्या, बिल्स पेबल, बिल्स पेबल कितना है? अरे ये तो लिखा नहीं डिबेंचर, एक लाख। बिल्स पेबल क्रेडिटर दो लाख, थोड़ा स्पेस कम पड़ रहा है, थोड़ा स्मॉल कर देते हैं। क्रेडिटर कितने का? दो लाख। प्रोविडेंट फंड भी लाइबिलिटी होता है सर, ये एम्प्लॉय को दिया जाता है, कितने? और प्रोविजन फॉर टैक्स भी लाइबिलिटी का पार्ट होता है। लेकिन लेकिन यहां पे इसने बता दिया भैया एक्चुअल टैक्स चालीस हजार ही है, ऊपर बत्तीस लिख रखा है ना, लेकिन अब देखो ये कहता है वर्कमैन कंपनसेशन छब्बीस हजार, वैसे तो वर्कमैन कंपनसेशन रिजर्व होता है, लेकिन बाद में बोला भैया छब्बीस हजार ना एक एम्प्लॉय को देना है, तो मैंने बोला ठीक है भाई देना है तो मैं लिख देता हूँ लाइबिलिटी में वर्कमैन कंपनसेशन पेड करना पड़ेगा कितना, यानी आप समझ रहे हो क्वेश्चन का सेंस, ये ना आप कुछ भी ऐसा एक्स्ट्रा मतलब कि बहुत बड़ी चीज नहीं है, अगर आप रियल लाइफ में अगर आपके सामने ये सिचुएशन आ जाए यही करोगे आप।
उसका वैल्यूएशन निकालने के लिए कि भाई देख तेरे इतने एसेट्स थे और इतने लाइबिलिटी बन रहे हैं, एक तेरे उसके भी तो देने हैं, वो भी तो माइनस करूंगा बाहर वाले के, तो जो बाहर वाले के एडजस्टमेंट में दे रखे हैं। इसके बाद आगे कहता है सर टैक्स भी देना है भैया, तो टैक्स मैं वैसे प्रोविजन लेता लेकिन नीचे बोल रहा है चालीस है तो भैया मैं चालीस ही लूंगा, अब ये प्रोविजन नहीं लूंगा क्योंकि इसी के बारे में नीचे बोला गया है। कहता है रियलाइजेशन एक्सपेंस एस्टिमेटेड पंद्रह हजार, भाई तेरी कंपनी को जब रियलाइजेशन होगा borne by the Sakshi limited. अब साक्षी लिमिटेड देखते हैं, इसके ऊपर आगे चर्चा करना बाकी है, है कौन सी कंपनी भाई? भावना लिमिट, भावना लिमिटेड है। तो भैया भावना लिमिटेड को खरीदा जा रहा है और साक्षी लिमिटेड बॉन्ड करेगा। साक्षी लिमिटेड का मतलब खरीदने वाला कंपनी होगा साक्षी लिमिटेड। कहता है balance to be paid equity share of Sakshi limited, खरीदने वाला है। तो अब ये हो सकता है यहाँ पे दो सिचुएशन हो सकता है। अब ये क्या होता है सर, रियलाइजेशन एक्सपेंस आपने डिसोल्यूशन में पढ़ा है, कंपनी को बंद करने का खर्चा। अब कंपनी को बंद करने का खर्चा ऐसा हो सकता है जैसे सामने वाली कंपनी एकदम मरी हुई कंपनी है, वो बोले भाई खरीदना है खरीद, नहीं खरीदना मत खरीद, मेरे को इंटरेस्ट है, मैं बोला मैं खरीद रहा हूं। अब रियलाइजेशन होगा तो मैं बोलूंगा रहने दे तू ये खर्चा मत दे, मैं ही दे देता हूं। तो यानी बायर कंपनी इसका बियर करने का रिस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है कि मैं दे दूंगा। और दूसरा एक तरफ ये हो सकता है सेलर कंपनी बोल दे, जो बिक रहा है कंपनी उसे सेलर कंपनी बोलते हैं और जो कंपनी खरीद रहा है उसको बायर कंपनी बोलते हैं। तो एक सेलर कंपनी बोल दे ठीक है कोई बात नहीं भाई मैं इसके खर्चे रियलाइजेशन के खुद ही दूंगा। तो अगर इस खर्चे को बायर कंपनी दे रहा है तो एक तरीके से उसके पॉकेट से पैसे जा रहे हैं और ये सारे भी उसी के पॉकेट से पैसे जाएंगे, तो रियलाइजेशन एक्सपेंस यहां आ जाएगा। अगर भावना लिमिटेड कहता है कि भैया इस रियलाइजेशन एक्सपेंस को मैंने पेड करना है तो इसकी चिंता मत कर, तू बता इस बैलेंस शीट को देख के मेरे को कितना देगा, मैं समझ लूंगा उसका, तो उसका मतलब भैया रियलाइजेशन एक्सपेंस का कोई मतलब नहीं रहता, ठीक है ना। तो यहां पे कितने का है सर, पंद्रह हजार। अरे ये तो बहुत ऊपर जा रहा है ये तो, चलिए यहां लिख देंगे, हाँ दिख तो रहा है। इसके आगे बोलता है preference share holder are to be paid cash, जो भी प्रेफरेंस शेयर होल्डर बनता है इसके अंदर देने के लिए उसको कैश में दे देंगे, बैलेंस जो भी है वो इक्विटी शेयर होल्डर को दे देंगे सौ रुपए वाले शेयर, यानी थोड़े से कैश पकड़ाने वाले हैं इनको और थोड़े से शेयर्स देने वाले हैं, तो वो हम देख लेंगे, इसका कोई रोल नहीं रहेगा इसमें, ठीक है ना। तो मैंने दो बातें बताई थी, एक तो परचेज कंसिडरेशन निकालना और एक डिस्चार्ज करना। तो लास्ट की दो लाइन क्या कह रहा है, डिस्चार्ज करना। डिस्चार्ज तो बाद में करेंगे, पहले निकाल तो लो कितने पैसे देने। तो अगर हम टोटलिंग करें तो भैया एसेट्स कितने के गए, आप बता रहे हो इसलिए मैं भरोसा कर रहा हूं, गलत होगा तो भैया बच्चे देख लेना। कितने, चौदह लाख दो हजार आठ सौ, ठीक है, ये सब माइनस है, ब्रैकेट लगा देते हैं, माइनस करके आठ लाख इक्यावन हजार आठ सौ। भाई लाइव क्लास वाले बच्चे भी देख लें क्या यही आ रहा है या उल्ट सुल्ट कुछ आगे पीछे बोल दिया। अभी रियलाइजेशन एक्सपेंस पे करेंगे, रिपीट करेंगे, दिखाना साक्षी वाला।
माइनस अच्छा माइनस करने।
चलिए देखते हैं, एक छोटा सा मैं इसमें चलो कर देता हूं, आप पहले टोटलिंग करना। बच्चे कह रहे हैं सर ये वाला समझा दो, रियलाइजेशन एक्सपेंस वाला थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है, ये समझ में नहीं आ रहा। तो मैं रियलाइजेशन एक्सपेंस को ना यहां पे एक वर्ड मैंने इग्नोर कर दिया था, बॉन्ड बाय साक्षी लिमिटेड। अब इस क्वेश्चन में क्लियरिटी नहीं है कि कहता है the following balance have taken from the books of account Bhavna limited और साक्षी लिमिटेड कौन है, बायर कंपनी है। अब इसको देने के लिए तैयार कौन है, साक्षी लिमिटेड देने को तैयार है। तो मैं सिंपल सी एक बात लिख देता हूं, अगर बॉन्ड वर्ड होगा कि भैया बायर कंपनी इसको देने के लिए तैयार है तो पीसी का पार्ट मत मानना। अगर सेलर कंपनी यहाँ पे, या फिर मैं इसको ना कट कर देता हूँ, इस एडजस्टमेंट को कट कर देता हूँ, इस एडजस्टमेंट को कट कर देते हैं क्योंकि आगे इस पर डिटेल डिस्कशन है, ठीक है ना। तो इस एडजस्टमेंट को कट कर देते हैं, बाकी इसको लेना नहीं है, मैंने ले लिया था क्योंकि वहां बॉन्ड लिखा हुआ था, ये लो हटा देते हैं। अब बताना मुझे, हाँ सीपी क्या CP,
रियलाइजेशन अकाउंट में
PC purchase consideration, CP नहीं बोल रहा पीसी बोल रहा हूं भाई। अब बताओ कितना आ रहा है, आठ छियासठ। अब भैया आठ लाख छियासठ हजार आठ सौ आ गया, ठीक है। अब क्वेश्चन में कहना है इसका पेमेंट कैसे करोगे, मैंने बोला पेमेंट कैसे करोगे, लास्ट के दो एडजस्टमेंट बोल तो रहा है, कहता है लास्ट के दो एडजस्टमेंट भाई प्रेफरेंस शेयर होल्डर जितने भी थे ना उसके कैश दे दो, तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर दो लाख थे तो दो लाख दे दो कैश, और बाकी के दे दो इक्विटी शेयर कैपिटल। कहता है बाकी के सौ रुपए वाले इक्विटी शेयर कैपिटल दे दो, तो बाकी का आपका आ जाएगा छह लाख। तो, तो अगर देखा जाए सौ से डिवाइड कर देंगे तो छियासठ सौ अड़सठ इक्विटी शेयर इशू कर देंगे, दैट्स इट। इसका परचेज कंसिडरेशन से कोई लेना देना अभी नहीं है फिलहाल, बस ये बता दिया जाता है डिस्चार्ज। बाकी हाँ जब बुक्स ऑफ बायर बनाते हैं तो बहुत काम आता है। पहला सवाल देखिए, कोई दिक्कत सरिता? मैंने रियलाइजेशन एक्सपेंस हटा ही दिया, बताइए कोई दिक्कत? फिर एक आध क्वेश्चन और देखें। डिस्चार्ज किया, ठीक। कोई दिक्कत है तो बताइए, नहीं तो फिर एक आध क्वेश्चन और देख लेते हैं सर। सर लास्ट वाला एक बार रिपीट कर दो। लास्ट वाले में मैंने कहा कि रियलाइजेशन एक्सपेंस को छोड़ दीजिए, अभी हम आगे डिस्कशन करने वाले हैं। बाकी इसमें रियलाइजेशन एक्सपेंस नहीं आएगा क्योंकि बॉन्ड बाय साक्षी लिमिटेड है, सिर्फ इतना बता देता हूं, क्योंकि अगर मैं उसको बताने लगाना है तो इतना सारा सीखा है, उसमें से एक पॉइंट की वजह से सारा भूल जाओगे, कोई फायदा नहीं, उसको आगे डिस्कस करना ही है, ठीक है ना। इसके ऊपर अलग से आधे घंटे लगाएंगे, कब लेना है नहीं लेना है, बहुत सारी चीजें। चलिए एक सवाल और आ गया आपके सामने, नेट टोटल और नेट दोनों से निकालना है। अब देखो आपको सवाल देख के ना एक चीज ध्यान देना, क्या इस सवाल में बोला था नेट एसेट्स मेथड निकालो? नहीं बोला। आपको सोर्स देखना है कि भैया आपके पास एसेट्स और लाइबिलिटी सारा अवेलेबल है तो आप निकाल सकते हो, दोनों में से कोई मेथड अप्लाई करो, एग्जामिनर मना नहीं करता। मैं अभी सिर्फ नेट एसेट्स नेट एसेट्स वाले दिखा रहा हूं। जब नेट पेमेंट मेथड वाला क्वेश्चन कराऊंगा ना तो आपको क्लियरिटी हो जाएगा, अच्छा जब ये सिचुएशन होगा तो हमें कौन सा मेथड लगाना है। अभी तो सिंपल देखना है। तो चलिए एक और सवाल देख लेते हैं, ये भी नेट एसेट्स। चलिए मैं इसको ना समझा दूं या कर दूं? सर ये किताब में भी क्वेश्चंस हैं आपके सामने, खूब सारे एसेट्स, खूब सारे लाइबिलिटी, और इसको दोनों मेथड से करना है तो फिलहाल एक मेथड से मैं अभी करूंगा और एक मेथड जब दूसरा मेथड सीख जाएंगे तब भी कर लेंगे। क्वेश्चन में कहता है T limited take P limited, इसका मतलब भैया ये कौन सा लिमिटेड है? अरे ये गलत हो गया, यहाँ पे कुछ और कह रहा है, अनुकुपान लिमिटेड।
Company का नाम अलग हो गया भाई। T limited take over P limited, भाई ये पी लिमिटेड है, ठीक है, नाम ठीक कर लीजिएगा। ये पी लिमिटेड है तो टी लिमिटेड कोई बाहर की कंपनी है जो इस कंपनी को खरीद रही है, टेक ओवर का मतलब लेना चाह रही है। कहता है preference share holder P limited discharge, ये सब किसी काम का नहीं है, डिस्चार्ज थोड़ी सीख रहे हैं। Net assets value as per the P limited बोलता है इसका क्या वैल्यू है, और एसेट्स वैल्यू ढाई सौ रुपए ऑफ टी लिमिटेड, यानी इसने कुछ शेयर्स की इक्विटी की वैल्यू लगाई चार सौ इसकी, तो ये भी किसी काम का नहीं है भाई साहब, क्योंकि दोनों मेथड से करना है, इसलिए पेमेंट वाले मेथड की कुछ जानकारी दे रखी है यहाँ पे, जो कि हम अगले वाले में इसका यूज करेंगे, अभी इसमें नहीं करेंगे। Debenture holder to be discharge कोई मतलब नहीं है, हटाओ इसे। सिंपल सी बात, हम यहाँ नेट एसेट्स मेथड निकालेंगे, कंप्यूट परचेज कंसिडरेशन, तो हम ले लेते हैं यहाँ पे क्या, सिंपल सी बात है, एसेट्स ले लेते हैं और नीचे ले लेंगे लाइबिलिटी। एसेट्स की बात करें तो फिक्स एसेट्स चालीस लाख, इन्वेस्टमेंट डेढ़ लाख, स्टॉक पच्चीस लाख और डेटर। हमें तो इस एडजस्टमेंट में चेक करना है क्या इन एसेट्स की कोई वैल्यूएशन दे रहा है क्या। तो यहाँ देखो प्रेफरेंस शेयर बोल रहा है, वैसे भी हम शेयर होल्डर को तो बाहर ही कर देते हैं, नीचे भी कुछ इक्विटी शेयर वेयर की बात कर रहा है, इसका भी कोई मतलब नहीं है, इसका हम यूज करेंगे अभी, थोड़ी देर रुक जाओ, पहले हम ये देख लेते हैं। डिबेंचर वगैरह की बात कर रहे हैं कि debenture holder are to be paid discharge at a premium fifteen percent by issue fourteen fourteen percent debenture T limited, इसकी भी बाद में बात कर लेंगे। यानी ये वाले जो एडजस्टमेंट है ना, थोड़ी देर के लिए इसको इग्नोर करिए आप, एक एडजस्टमेंट बस इस्तेमाल करूंगा। बैंक कितने का है, दो लाख रुपए का। बैंक कितने का, चलिए टोटल लाइबिलिटी में देख लेते हैं, क्या प्रेफरेंस इक्विटी लेंगे, नहीं लेंगे, क्या प्रेफरेंस लेंगे, नहीं लेंगे, जनरल रिजर्व नहीं लेंगे, डिबेंचर पे अभी एक एडजस्टमेंट है, स्टार बनाता हूं, बाद में देखेंगे। क्रेडिटर ले लेते हैं, क्रेडिटर कितने का, क्रेडिटर के बाद bills payable, provision for tax, आगे देखते हैं हम आगे। अब देखो बस ये सारा किसी काम का नहीं है, इसमें से एक काम का है, मैं इसको कट कर देता हूं क्योंकि यहां कुछ कह रहा है कि डिबेंचर होल्डर को क्या पेमेंट करना है। कहता है भाई डिबेंचर होल्डर के जो पी लिमिटेड, यानी ये पी लिमिटेड है, इसके डिबेंचर होल्डर को डिस्चार्ज करेंगे एट अ प्रीमियम पंद्रह परसेंट। इसके डिबेंचर होल्डर को ना हम पंद्रह परसेंट प्रीमियम पे देंगे, यानी इस डिबेंचर होल्डर की पेमेंट की जब बात आई ना तो हम एक्स्ट्रा पेमेंट करने वाले, तो यानी हम लाइबिलिटी की भी मार्केट वैल्यू लेंगे और एसेट्स की भी मार्केट वैल्यू लेंगे। तो यहाँ लाइबिलिटी की मार्केट वैल्यू देखा जाए तो जितना डिबेंचर तो था पंद्रह परसेंट और एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, और बदले में हम उसे भले ही क्या कर देंगे, एक नया डिबेंचर अपनी कंपनी का दे देंगे। मैंने उसे बदले में क्या दिया मैटर नहीं करता, कितने रुपए का वैल्यूएशन उसको दिया लाइबिलिटी को, ये मैटर करता है। तो देखा जाए तो डिबेंचर होल्डर जो था ना हमारे पास छह लाख का था सर, छह लाख पे आप प्लस कर दोगे पंद्रह परसेंट, तो इसके ऊपर पंद्रह परसेंट प्लस कर दोगे तो कितने बनते हैं, छह लाख। तो सर लाइबिलिटी यहां पे डिबेंचर जो लोगे वो लोगे छह नब्बे। मैं दोबारा समझा देता हूं, हमें लाइबिलिटी का भी मार्केट वैल्यू चाहिए और एसेट्स का भी मार्केट वैल्यू चाहिए। एसेट्स के बारे में कोई जानकारी नहीं दे रखा था तो as it is book value को ही मार्केट वैल्यू मान लिया। लाइबिलिटी के बारे में सिर्फ डिबेंचर के बारे में कहा जा रहा था कि हम उसे एक्स्ट्रा पैसा देने वाले हैं, लेकिन सर इस लाइन का क्या, उसको फिर से बोल रहे हैं कि हमने उसे पैसे थोड़ी दिए हैं बाय इशूइंग डिबेंचर। तो हम किसी भी लाइबिलिटी, मैंने बोला क्रेडिटर को भाई कितने देने हैं, यहाँ पे लिखा है पांच लाख, मैंने बोला क्रेडिटर को मैं क्या करूंगा, पांच लाख के बदले मैं एक मकान दे दूंगा अपना, उससे मैटर नहीं करता कि मैं दे क्या रहा हूं, लेकिन मैं क्या कर रहा हूं पांच लाख रुपए उसका पेमेंट करूंगा चाहे जैसे भी करूं। या मैं बोलूं भाई क्रेडिटर तेरा पांच लाख का है, उसे मैं साढ़े पांच लाख रुपए की अपनी बिल्डिंग दे रहा हूं, तो एक तरीके से क्रेडिटर को पेमेंट तो साढ़े पांच का ही गया ना, तो मार्केट वैल्यू देखना है। तो सेम डिबेंचर पंद्रह परसेंट प्रीमियम पे गया है, बदले में मैंने उसको अपनी कंपनी का डिबेंचर गया, मैटर नहीं करता सर, लेकिन हमें पेमेंट तो छह नब्बे करना पड़ा है टोटल, ठीक है। तो इसका मतलब अब टोटल कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं, छिहत्तर लाख और माइनस करिए इकसठ लाख माइनस करके, तो ये आ गया हमारा परचेज। इसके डिस्चार्ज की बात हम अभी थोड़ी देर बात करेंगे, पहले बस पीसी देखिए। समझ में आई बात आपको? टोटलिंग में मैं हर बार कहता हूं भाई, मैं बच्चों के ऊपर विश्वास करके लिख लेता हूं, ये ऊपर नीचे बता देते हैं कई बार।
समझ में आया यहाँ तक? कोई दिक्कत है? हम क्या सीख रहे थे? परचेज कंसिडरेशन। और परचेज कंसिडरेशन में इतनी बड़ी बात नहीं थी, और उसमें भी मेथड कौन सा है? नेट एसेट्स मेथड भी बोलते हैं और नेट पेमेंट मेथड भी बोलते हैं। मैं लिख देता हूँ यहाँ, इसको नेट एसेट्स मेथड भी बोला जाता है। नेट एसेट्स भी लिखा है, नहीं नहीं नहीं, नेट एसेट्स ही होता है, और नेट मेथड बोलते हैं, ठीक है। पेमेंट तो अलग हो गया। आज की क्लास अब यहाँ तक समझ में आया तो मैं अगला मेथड करा दूं। हाँ, PC is equal to purchase consideration. PC में क्लास कैसे देखें बच्चे ये पूछ रहे हैं। <laughs> W W W dot Shiksha Dham dot in, इस वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं पीसी में। स्क्रीन ब्लर है तो आप एक बार उसको आ, मतलब कि सेटिंग करेंगे तो ठीक हो जाएगा। देखो मुझे क्या लगता है कि मैं परचेज कंसिडरेशन पे दूसरा मेथड बिल्कुल इससे डिफरेंट है, बिल्कुल अलग है। अगर आज मैं दूसरे मेथड को इनकॉर्पोरेट करूंगा तो थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है, ठीक है, क्योंकि एक चीज़ समझ में आ गया। मेरा ये मानना है कि सब बच्चे जब सारे जवाब दे रहे होते हैं ना, तो मुझे डर भी लगता है कि कहीं एक कॉन्सेप्ट ऐसा डाल दूं जिससे बच्चों का जवाब जाना बंद हो जाए तो मेरी सारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा। तो अभी तक आपको बेसिक सी चीज़ें समझ में आए, भैया ऐसे ऐसे करना है, amalgamation में ये है।